हेलो दोस्तों, स्वागत है आप लोगों का आज के एक नए वीडियो में। तो आज हम बात करने वाले कि Tecno Phone में जो बैटरी का सेटिंग होता है वो हम किस तरह से कर सकते हैं और बहुत सारे सेटिंग है जो आप लोगों को पता नहीं है और हमारे वीडियो के नीचे कमेंट करते हैं आपकी अगर आप Tecno Phone से वीडियो बनाते हैं तो हमारा Tecno Phone में एक प्रॉब्लम है, उस पर आप वीडियो बनाकर हमें बताइए कि इस प्रॉब्लम का सॉल्व हम कैसे कर सकते हैं। तो उसी पर आज मैं बात करने वाला हूँ और सारे प्रॉब्लम का सोल्यूशन देने वाला हूँ। तो इस वीडियो में लास्ट तक आप बने रहिएगा। तो चलिए इस वीडियो को स्टार्ट कर लेते हैं। उससे पहले अगर आपने इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया, आप नए हैं चैनल पर, तो इस चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को सेट कर लीजिएगा और इस वीडियो को लाइक करके शेयर जरूर कर दीजिएगा ताकि सारे लोगों को इस वीडियो के बारे में पता चल सके और अपना जो भी उनका प्रॉब्लम होगा वो सॉल्व कर सके। तो चलिए वीडियो में आगे बढ़ते हैं। सबसे पहले आपको Tecno Phone से रिलेटेड जो भी प्रॉब्लम हो रही है बैटरी से रिलेटेड, तो आपको क्या करना है कि एक कमेंट कर देना है मेरे इस वीडियो के नीचे। अगर आपका कोई और प्रॉब्लम है, अगर इस वीडियो से सॉल्व नहीं हो रहा है तो, तो आप कमेंट कर दीजिए, उस कमेंट को हम पढ़कर एक नया वीडियो बना देंगे आपके लिए। तो चलिए इस वीडियो को सबसे पहले देख लेते हैं, इसमें मैंने आपको क्या-क्या बताया है। तो सबसे पहले आपको क्या करना है कि आपको अपने सेटिंग में चले जाना है, बैटरी का सेटिंग करना है तो सिंपली से आपको सेटिंग में तो जाना ही होगा। तो उसके बाद आपको यहाँ पर स्क्रॉल करना है नीचे की तरफ और आपको यहाँ पर एक ऑप्शन मिलेगा बैटरी लाइफ का, आपको ऑप्शन मिल जाता है। यहाँ पर आप देख सकते हैं यहाँ पर बैटरी लाइफ का एक ऑप्शन आपको मिल जाता है। तो इस बैटरी लाइफ के ऑप्शन पर आपको क्लिक कर देना है। तो चलिए इस पर मैं क्लिक कर लेता हूँ। उसके बाद आप यहाँ पर देख सकते हैं कुछ इस प्रकार से ओपन हो जाता है। तो कई बार क्या होता है कि आपकी बैटरी का जो परसेंटेज है वो एकदम से रुका हुआ होता है। जैसे मान लीजिए मेरा 93% यहाँ पर शो हो रहा है, तो कभी-कभी क्या होता है कि ये 93% आपको शो हो रहा है और एकदम से 5% या 10% कट हो जाता है। तो ऐसे प्रॉब्लम में आपको क्या करना है कि आपको एक बार अगर आप महीने हफ्ते दिन से अगर इसको क्लीन नहीं करते तो आपके फ़ोन में ऐसी प्रॉब्लम आ जाती है। क्योंकि सिंपल सा बात है कि Tecno Phone है और ये न्यू कंपनी निकली और ऐसा फ़ोन आपको पहले देखने के लिए नहीं मिलता था। तो आपको यहाँ पर क्या करना है कि व्हेन की क्लीन अप का एक ऑप्शन मिल जाता है आपको, मैं आपको दिखा देना चाहता हूँ। ये जो ऑप्शन आपको दिख रहा होगा यहाँ पर व्हेन क्लीन, ये वाला ऑप्शन आपको दिख रहा होगा। यहाँ से इसको आपको एक बार टैप कर देना है और इस तरह से आपको क्लीन कर देना है। नीचे आपको दिख रहा होगा बैकग्राउंड, तो इस तरह से आप अगर उसे क्लीन कर लेते हैं तो आपका जो भी बैटरी का परसेंटेज है और जितना जल रहा है बैटरी आपका उतना आपको यहाँ में शो हो जाएगा। तो इस तरह से आपको कर लेना है। उसके बाद आपको नीचे की तरफ एक प्रोफेशनल सेटिंग का ऑप्शन मिल जाता है। तो प्रोफेशनल सेटिंग पर हम जाएंगे। उससे पहले आपको नीचे एक और सेटिंग दिखा देता हूँ, चार्जिंग कॉम्प्लीशन टोन करके एक आपको ऑप्शन मिल जाता है यहाँ पर। तो इसको आपको ऑन कर देना है, क्योंकि क्या होता है कि कभी-कभी आपका चार्ज कंप्लीट हो जाता है तो आपका एक टोन रिंगटोन जैसा ओपन होता है, जिससे आपको मालूम पड़ता है कि आपका एक बैटरी फुल चार्ज हो चुका है, तो आप उसे चार्जिंग से वापस निकाल सकते हैं। और नीचे आपको बैटरी परसेंटेज का ऑप्शन मिल जाता है, आप अगर इसे ऑन रखते तो आपका बैटरी का परसेंटेज आपको ऊपर में शो होगा। जो आप देख सकते हो ऊपर में मेरा बैटरी का परसेंटेज शो नहीं हो रहा है।
तो यहाँ से हमें क्या करना है कि बैटरी का परसेंटेज को ओपन कर देना। तो इस तरह से आप वहाँ पर देख सकते हैं 93% हमारा शो हो चुका है। तो इस तरह से आप बैटरी के परसेंटेज को ऑन कर सकते हैं। और आगे बढ़ते हैं, अब अब बात करते हैं प्रोफेशनल सेटिंग का। तो यहाँ पर हमें टैप कर देना है प्रोफेशनल सेटिंग में। तो कुछ इस प्रकार से हमारा ओपन हो जाता है। तो यहाँ पर बहुत सारे लोग कहते हैं कि हमारे फ़ोन की बैटरी कितनी देर चलेगी, ऐसा कुछ इन्फॉर्मेशन फ़ोन की तरफ से नहीं दिया होता है। और जो भी हम फ़ोन ख़रीद कर लाते हैं तो वहाँ पर डब्बे पर जो टाइमिंग आवर्स दिया होता है वो बहुत ही ज़्यादा दिया होता है, लेकिन किसी भी फ़ोन का जो टाइमिंग होता है बैटरी फुल चार्ज होने के बाद चलने का वो सही नहीं होता है। तो हम किस तरह से पता लगा कि हमारा बैटरी कितना देर चल सकते हैं। तो आप यहाँ पर देख सकते हैं कि यहाँ पर आपका जो परफॉर्मेंस है, आप जैसे फ़ोन को यूज़ करते हैं उसी प्रकार से आपको यहाँ पर एक ऑप्शन देखने को मिल रहा है। आपका जो टेक्नोलॉजी है फ़ोन का वो यहाँ पर कैप्चर कर लेता है कि आपका फ़ोन कितनी देर तक चल सकता है। तो आप यहाँ पर देख सकते हैं अवेलेबल सिक्सटीन आवर टेन मिनट। तो जैसे डे बाय डे मैं जैसे ही आपको फ़ोन यूज़ करता हूँ इस फ़ोन को, तो यहाँ पर इसने टेक्नोलॉजी ने कैप्चर कर लिया है कि मैं अगर उसी प्रकार अगर डेली फ़ोन को यूज़ करता हूँ तो इस समय जो मेरा फ़ोन का चार्जिंग है नाइन्टी थ्री परसेंट सोलह घंटा दस मिनट तक चल सकता है। और इसका बैकग्राउंड में जो बहुत सारा ऐप्स अभी भी रनिंग कर रहा है तो उसको मुझे ऑप्टिमाइज़ करना होगा, जो कि आपको यहाँ पर एक ऑप्शन मिल जाता है ऑप्टिमाइज़ करने का। आप यहाँ पर देख सकते हैं इस ऑप्टिमाइज़ के ऑप्शन पर आपको क्लिक कर देना है। जैसे आप ऑप्टिमाइज़ कर लेते हैं तो यहाँ पर बहुत सारे जो बैकग्राउंड में ऐप्स चल रहे थे आपको उसको क्लीन कर देगा। और आप यहाँ पर देख सकते हैं सोलह घंटा सिक्सटीन मिनट ही दिखा रहा है, लेकिन नहीं, जो बैकग्राउंड में आपका वर्क कर रहा था वो सभी क्लीन हो चुका है, जिससे आपका बैटरी का जो परसेंटेज है वो इसी तरह से बचा हुआ रहेगा। अगर आप फ़ोन को यूज़ नहीं करते हैं तो फ़ोन का बैटरी है वो लो नहीं होगा, वहीं पर रुका रहेगा। और यहाँ पर आप टेम्परेचर चेक कर सकते हैं, थर्टी टू डिग्री सेल्सियस आपको अभी दिखा रहा होगा। यहाँ पर, यहाँ पर आप देख सकते हैं, ये सॉरी मैंने कुछ गलत टिक कर दिया था। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं थर्टी टू डिग्री सेल्सियस टेम्परेचर दिखा रहा है और यहाँ पर आपको वोल्ट दिखा रहा है और यहाँ पर कौन सा बैटरी है आपका वो दिखा रहा है, जो भी टेक्नोलॉजी का बैटरी है, लाई आयन बैटरी जो भी है। उसके बाद आप नीचे में देख सकते हैं बैटरी सेवर मोड का एक ऑप्शन मिल जाता है। आपका बैटरी कितनी देर चल रही है उसके हिसाब से अगर आप इसको बैटरी सेवर मोड को ऑन करते हैं तो उससे कई घंटा और भी ज़्यादा चल जाएगा। और यहाँ पर एक ऑप्शन है टर्न ऑन ऑटोमेटिक, जो ऑन होने का ऑप्शन है वो आपका बैटरी का कितने परसेंट आने पर आप इसको ऑन करना चाहेंगे वो ऑटोमेटिक ऑन हो जाएगा। तो आप यहाँ से मैंने बीस परसेंट पर सेव कर रखा है, आप चाहे तो इसे हंड्रेड फिफ्टी या थर्टी या जो भी टेन कर सकते हैं। उसने पर उतने पर आने के बाद आपका फ़ोन का जो बैटरी सेवर मोड है वो ऑटोमेटिक ऑन हो जाएगा। तो मैं यहाँ पर ट्वेंटी करके रखता हूँ और इस तरह से हम इसे बैक कर देते हैं। और यहाँ पर आप देख सकते हैं कुछ बहुत सारे मोड है, व्हाट्सअप मोड। तो इसमें क्या होता है कि आपका जो भी, तो इसका मतलब होता है कि अगर इसको ऑन रखते हैं तो आपका जब भी कोई ऐप को ओपन करते हैं, जब उसको आप चलाएंगे तभी वो बैटरी को यूज़ करेगा। अगर आप उसको ऑफ कर देते हैं, उसको कट कर देते हैं तो ये आप बैटरी को यूज़ नहीं करें। तो मैं इसे ऑन नहीं करूँगा क्योंकि क्योंकि इससे मैं जब भी कोई ऐप यूज़ कर रहा हूँ, मान लीजिए इस तरह का ऐप यूज़ कर रहा हूँ, तो मैं इस तरह से करके दूसरा ऐप को भी ओपन करता हूँ तो ऐसे में ये ऐप जो मैं यूज़ कर रहा था वो ऑटोमेटिक कट हो जाएगा, तो मुझे ऐसा ऑन नहीं करना है। तो इस तरह से आप कर सकते हो। और एक एडवांस सेटिंग का आपको नीचे ऑप्शन मिल जाता है, तो एडवांस सेटिंग पर हमें क्लिक कर लेना। तो यहाँ से आप बैटरी परसेंटेज यहाँ से शो कर सकते हैं, देख सकते हैं यहाँ भी ऑप्शन दिया है। लो पावर रिमाइंडर का ऑप्शन दिया है। लो पावर जब आपका फ़ोन का बैटरी यूज़ करते करते बहुत ही ज़्यादा लो हो जाता है तो उस समय आप इसको सेव कर सकते हैं कि कितने परसेंट होने पर आपको रिमाइंडर आए कि आपका बैटरी लो हो रहा है। तो यहाँ पर मैंने इसको पंद्रह परसेंट रख दिया, तो आप भी पंद्रह परसेंट बीस परसेंट रख सकते हैं। उसके बाद हम बैक चलते हैं और यहाँ से सारे प्रॉब्लम को हमने देख लिया है और बैक चलते हैं हम। तो अभी मैं और भी प्रॉब्लम का सोल्यूशन आपको बताने वाला हूँ, जैसे कि आपको बैटरी का बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम होता है, बैटरी बहुत ज़्यादा यूज़ करता है, तो उसके लिए आपको एक और एप्लीकेशन है जिसका उपयोग करना है। जैसे कि आप यहाँ पर देख सकते हैं एक फ़ोन मास्टर एप्लीकेशन है, उस फ़ोन मास्टर एप्लीकेशन को आपको ओपन कर लेना है। ये देख सकते हैं आप फ़ोन मास्टर एप्लीकेशन, तो इसको आपको ओपन कर लेना है और यहाँ पर कुछ ऐड आ रहे हैं तो इसको मैं स्किप कर देता हूँ। तो जैसे आप देख सकते हैं यहाँ पर ओपन हो चुका है। तो यहाँ पर पावर सेविंग मोड का एक ऑप्शन दिख रहा होगा आपको, क्योंकि मैं दिखा देता हूँ आपको अच्छे से। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं पावर सेविंग मोड का ऑप्शन आपको दिख रहा होगा, तो यहाँ पर हमें टैप कर देना है। तो इसको स्कैन कर रहा है कि आपका क्या क्या पावर कौन कौन सा ऐप आपको यूज़ कर रहा है। तो इनको देखने के बाद आपको यहाँ से extend battery life by fifteen percent, अगर आप इसको एक्सेप्टेड बैटरी लाइफ लिखा हुआ है यहाँ पर टैप कर देते हैं तो आपका फिफ्टीन परसेंट जो आपका पावर का जो कैपेसिटी है वो बढ़ जाएगा। तो इसको आपको कर लेना है, इसको कर लेने से आपको बैटरी का लाइफ बढ़ जाता है, तो इसको आपको कर लेना है। तो इस तरह से कुछ आपका बैटरी का सेटिंग आपके फ़ोन में मिल जाता है। और आपका कोई और और प्रॉब्लम है Tecno Phone से रिलेटेड या फिर बैटरी से रिलेटेड, आप डायरेक्टली हमें कॉल कर सकते हैं। हमारा नंबर आपको इंस्टाग्राम पर मिल जाएगा, वहाँ पर मैसेज कीजिए, मैं आपको नंबर दूंगा। आपका जो भी प्रॉब्लम होगा वो हम डायरेक्टली फ़ोन पर सॉल्व कर लेंगे और आपको बता देंगे। तो हमें इंस्टाग्राम पर फॉलो ज़रूर कर लीजिएगा। चैनल का लिंक, प्रोफाइल का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, वीडियो के डिस्क्रिप्शन में। और इस चैनल को सब्सक्राइब करके वीडियो को लाइक कर दीजिएगा। चलिए मिलते हैं एक नए वीडियो में।